ram mandir ayodhya में स्थित एक हिंदू मंदिर है। यह मंदिर हिंदू धर्म के सबसे महत्वपूर्ण मंदिरों में से एक है, क्योंकि यह उस स्थान पर स्थित है जिसे हिंदू धर्म के प्रमुख देवता राम का जन्मस्थान माना जाता है। मंदिर का निर्माण 5 अगस्त 2020 को शुरू हुआ था और इसका उद्घाटन 22 जनवरी 2024 को किया जाएगा। मंदिर का डिजाइन अहमदाबाद के सोमपुरा परिवार द्वारा किया गया था। मंदिर का निर्माण राजस्थान के बंसी पर्वत के बलुआ पत्थरों से किया जा रहा है। मंदिर 250 फीट चौड़ा, 380 फीट लंबा और 161 फीट उनतालीस मीटर ऊंचा होगा। मंदिर में एक गर्भगृह होगा जिसमें भगवान राम की मूर्ति स्थापित की जाएगी। इसके अलावा मंदिर में एक दीक्षांत मंडप, एक पंचायती मंडप और एक सभा मंडप भी होगा। मंदिर का निर्माण भारत के इतिहास में एक महत्वपूर्ण घटना है। ये मंदिर हिंदू धर्म के लिए एक बड़ी उपलब्धि है और ये भारत की धार्मिक एकता को भी दर्शाता है। ram mandir के निर्माण के पीछे की कहानी। ram mandir का निर्माण एक लंबे समय से चल रहा विवाद है। 1528 में मुगल सम्राट बाबर ने ayodhya में स्थित एक प्राचीन हिंदू मंदिर को नष्ट करके बाबरी मस्जिद का निर्माण किया था। इस घटना के बाद हिंदू और मुस्लिम समुदायों के बीच एक लंबे समय तक संघर्ष चलता रहा। उन्नीस सौ बयानवे में हिंदू कार्यकर्ताओं ने बाबरी मस्जिद को ध्वस्त कर दिया। इस घटना से देश में सांप्रदायिक हिंसा भड़क गई। 2019 में भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने बाबरी मस्जिद स्थल पर ram mandir के निर्माण का आदेश दिया। इस आदेश के बाद ram mandir के निर्माण का काम शुरू हुआ। ram mandir का महत्व। ram mandir हिंदू धर्म के लिए एक महत्वपूर्ण मंदिर है। ये मंदिर हिंदू धर्म के प्रमुख देवता राम का जन्मस्थान माना जाता है। राम को हिंदू धर्म में एक आदर्श शासक और धर्मात्मा व्यक्ति के रूप में माना जाता है। ram mandir का निर्माण हिंदू धर्म के लिए एक बड़ी उपलब्धि है। यह मंदिर हिंदू धर्म की संस्कृति और परंपराओं को भी दर्शाता है। ram mandir का भविष्य। ram mandir का निर्माण एक ऐतिहासिक घटना है। इस मंदिर के निर्माण से भारत की धार्मिक एकता को बढ़ावा मिलेगा। यह मंदिर हिंदू धर्म के लिए एक आध्यात्मिक केंद्र भी बनेगा। ram mandir का निर्माण भारत के लिए एक नए युग की शुरुआत है। यह मंदिर भारत की धार्मिक और सांस्कृतिक विरासत को भी संरक्षित करेगा। ram mandir निर्माण के लिए अब तक पाँच सौ करोड़ रुपए का दान आया है। यह दान देश भर से आया है, जिसमें भारत के अलावा अन्य देशों से भी दान आया है। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के सचिव चंपत राय ने बताया कि 5 अगस्त 2020 से 31 मार्च 2023 के बीच 900 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। मंदिर के निर्माण के लिए अभी भी 3000 करोड़ रुपए से ज्यादा की रकम बची हुई है। दान का उपयोग मंदिर के निर्माण, मंदिर के परिसर के विकास और मंदिर के रखरखाव के लिए किया जाएगा। दान करने के लिए आप श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की वेबसाइट पर जा सकते हैं या ट्रस्ट के किसी भी कार्यालय में जा सकते हैं। ram mandir ayodhya का डिजाइन गुजरात के अहमदाबाद के सोमपुरा परिवार द्वारा किया गया था।
सोमपुरा परिवार मंदिर निर्माण के लिए प्रसिद्ध है और उन्होंने भारत में कई प्रसिद्ध मंदिरों का निर्माण किया है। ram mandir का डिजाइन शास्त्रीय हिंदू वास्तुकला पर आधारित है। मंदिर तीन मंजिला होगा और इसकी ऊंचाई एक सौ इकसठ फीट उनतीस मीटर होगी। मंदिर का निर्माण राजस्थान के बंसी पर्वत के बलुआ पत्थरों से किया जा रहा है। मंदिर की पहली मंजिल पर गर्भगृह होगा, जिसमें भगवान राम की मूर्ति स्थापित की जाएगी। दूसरी मंजिल पर दीक्षांत मंडप होगा, जहां भक्त पूजा अर्चना कर सकेंगे। तीसरी मंजिल पर पंचायती मंडप होगा, जहां भक्त बैठकर भगवान राम की कथा सुन सकेंगे। मंदिर के चारों ओर एक भव्य परिसर बनाया जाएगा। परिसर में एक सभा मंडप, एक संग्रहालय, एक पुस्तकालय और अन्य सुविधाएं होंगी। यहाँ ram mandir के डिजाइन के कुछ प्रमुख तत्व दिए गए हैं। वास्तुकला। मंदिर का डिजाइन शास्त्रीय हिंदू वास्तुकला पर आधारित है। मंदिर में एक ऊंचा शिखर होगा और इसके चारों ओर मंडप होंगे। सामग्री। मंदिर का निर्माण राजस्थान के बंसी पर्वत के बलुआ पत्थरों से किया जा रहा है। बलुआ पत्थर एक मजबूत और टिकाऊ पत्थर है जो हिंदू मंदिरों के निर्माण के लिए पारंपरिक रूप से उपयोग किया जाता है। आकार। मंदिर तीन मंजिला होगा और इसकी ऊंचाई एक सौ इकसठ फीट उनतालीस मीटर होगी। मंदिर का आकार दो सौ पचास फीट छत्तीस मीटर चौड़ा और 380 फीट 116 मीटर लंबा होगा। मुख्य आकर्षण। मंदिर का मुख्य आकर्षण गर्भगृह होगा, जहां भगवान राम की मूर्ति स्थापित की जाएगी। गर्भगृह एक ऊंचे मंच पर स्थित होगा और इसमें जटिल नक्काशी होगी। ram mandir ayodhya का डिजाइन एक सुंदर और भव्य मंदिर का निर्माण करने की योजना है, जो हिंदू धर्म के लिए एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थान होगा।